हेलो नमस्कार दोस्तों, फाइनली आपका जो फर्स्ट शिफ्ट का आज SSC CGL का एग्जाम था वह कंडक्ट हो गया है। 10 बजे से आपका एग्जाम था। पेपर का अटेम्प्ट, गुड अटेम्प्ट आपका क्या होना चाहिए इस वीडियो में हम सारी डिस्कशन करेंगे, साथ में कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं उस बारे में भी बात करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो इंग्लिश का सेक्शन था वह ईजी टू मॉडरेट लेवल का था, ठीक है। 18 से 20 अगर आपने अटेम्प्ट किया है तो गुड अटेम्प्ट है आपका। उसके बाद करें अगर हम क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यानी कि मैथ की, तो यहाँ पे भी ईजी से मॉडरेट, ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन नहीं था। 16 से 18 आपका गुड अटेम्प्ट हो सकता है। जनरल इंटेलिजेंस यानी कि जो रीजनिंग का सेक्शन था दोस्तों वो बहुत ही ईजी था, 20 से 22 आपका गुड अटेम्प्ट होना चाहिए। जनरल अवेयरनेस की बात करें तो इजी टू मॉडरेट था, यहाँ पर भी 17 से 19 आपका गुड अटेम्प्ट होना चाहिए। जनरल अवेयरनेस में कुछ टॉपिक्स ऐसे थे, कुछ क्वेश्चंस ऐसे थे जो करंट अफेयर्स के थे, वो बहुत पुराने करंट अफेयर्स थे। ओवरऑल अगर हम देखें दोस्तों तो इजी से मॉडरेट हमारा पेपर था ये। 75 से 80 अगर आपने अटेम्प्ट किया है तो बहुत ही गुड अटेम्प्ट है। 150 से 60 के करीब आपका अगर नंबर आ रहा है तो यहाँ पर आप सिलेक्टेड हो सकते हैं SSC CGL में। 75 से 80 गुड अटेम्प्ट आपका होना चाहिए। तो चलिए अब बात, बात कर लेते हैं कौन-कौन से टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए हैं, या जीएस का टॉपिक के बारे में हमने डिस्कशन किया है। हिस्ट्री से 3 क्वेश्चन पूछे गए थे, वो भी इजी लेवल के। पॉलिटी से 2 क्वेश्चन पूछे गए थे, इजी केवल क्वेश्चन था पॉलिटी से। जियोग्राफी से 2 क्वेश्चन था, इकोनॉमिक्स से आपका 1 क्वेश्चन था, जो स्टैटिक अवेयरनेस से आपका 2 क्वेश्चन था, बायोलॉजी से 3 क्वेश्चन था, केमिस्ट्री से 4 क्वेश्चन था और फिजिक्स से 1 क्वेश्चन था। तो साइंस वाले टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, कंप्यूटर से कोई भी क्वेश्चन नहीं था। करंट अफेयर से 7 से 8 क्वेश्चन, तो लगभग लगभग 15 से 16 क्वेश्चन वेटेज सिर्फ आपका साइंस और करंट अफेयर्स ले ले रहा है, बाकी आपका स्टैटिक और जो आपका हिस्ट्री पॉलिटी जियोग्राफी वाला सेक्शन ले रहा है। तो बिल्कुल आपको नेक्स्ट एग्जाम में ध्यान रखना है कि साइंस वाला पोर्शन ज़्यादा से ज़्यादा आप कवर करिए, साथ में करंट अफेयर्स भी कवर करिए। टोटल 25 क्वेश्चन पूछे गए थे, मैंने कैटेगरी वाइज आपको बता दिया है किस किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए थे। दोस्तों बात करें कौन किस किस टाइप के क्वेश्चन थे, तो यहाँ पर देख सकते हैं, आपको मैं बता रहा हूँ ये जीके का क्वेश्चन है, बैटल ऑफ चंदेरी से क्वेश्चन आया हुआ था। बैटल ऑफ चंदेरी कब हुआ था, वर्ल्ड वाटर डे कब ऑर्गेनाइज किया जाता है ये भी पूछा गया था। कुतुबुद्दीन आयक ऐबक कब डाइड हुए वाइल प्लेइंग पोलो, ये उनका डेथ कब हुआ था ये पूछा गया था। पार्टीशन ऑफ बंगाल कब हुआ था, 1905 में हुआ था, ये भी आपसे पूछा गया है। Which mountain range located in each country, यानी कि माउंटेन रेंज से एक क्वेश्चन था कि किस माउंटेन रेंज, कौन सा माउंटेन रेंज किस राज्य में लोकेटेड है, किस कंट्री में लोकेटेड है। चंद्रगुप्त मौर्य दरबार के बारे में पूछा गया था। आईएमएफ के चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर कौन है ये पूछा गया था। साथ में एक मुगल सल्तनत से रिलेटेड क्वेश्चन था। चाइल्ड लेबर से रिलेटेड आर्टिकल था आर्टिकल नंबर 17। सीएम ऑफ उत्तराखंड कौन है ये भी आपको पता था। तो ये टॉपिक से आप याद कर सकते हैं। जो बैटल वाला है ये आप कंठस्थ कर लीजिए। इंपॉर्टेंट डेज आपको एक कर लेना है।
साथ में यहाँ पे आप देख सकते हैं सीएम पूछा जा रहा है तो सीएम गवर्नर सभी स्टेट का कर लीजिए। DPSP was taken from which country, तो डीपीएसपी किस कंट्री से लिया गया था ये भी आपसे पूछा गया है। The author of book sign, तो बुक से भी क्वेश्चन आ रहा है। साइन बुक किसके लिए, founder of urea, founder of vitamin, Champaran Satyagraha, PETA 2021 award, ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन था। बैटल ऑफ खाटोली कब हुआ था, कोणार्क सन टेम्पल किसके द्वारा बनाया गया था, ये भी क्वेश्चन था यहाँ पे। British East India Company capture the French company in each year, ये आपसे पूछा गया था। जन धन योजना के बारे में क्वेश्चन था। High court of Andaman and Nicobar कहाँ पे है वो पूछा गया था। लता मंगेशकर से रिलेटेड एक क्वेश्चन था और इंडियन सुपर लीग जो चेन्नई सुपर किंग ने जीता था पिछले साल उसका बारे में एक क्वेश्चन था। पिछले साल भी आपका एसएससी स्टेनोग्राफी में आईपीएल से क्वेश्चन आया हुआ था और आईएसएल से इस बार क्वेश्चन पूछा गया है। How much percentage increased in health infrastructure budget compare to the previous year, तो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर बजट में कितना परसेंटेज इंक्रीज किया गया था, ये थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन था, 24 नंबर क्वेश्चन। तो बाकी देख सकते हैं इसी टाइप का क्वेश्चन आपका पूछा जा रहा है। बैटल वगैरह से क्वेश्चन ज़्यादातर पूछे जा रहे हैं, साथ में आपका इंपॉर्टेंट डेट से क्वेश्चन आ रहा है। बाकी आपका जो क्वेश्चन था वो अगर हम करंट अफेयर्स की बात करें तो आईएमएफ के चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर कौन है वो पूछा गया था। बुक से भी क्वेश्चन आ रहे हैं तो बुक वाला भी आपको कर लेना है। बैटल से आप देख सकते हैं यहाँ पे बैटल ऑफ खाटोली और बैटल ऑफ चंदेरी, दो क्वेश्चन पूछा गया है बैटल से, तो बैटल वाला भी आप कंठस्थ कर लीजिएगा। लता मंगेशकर से रिलेटेड क्वेश्चन है, हाई कोर्ट से रिलेटेड क्वेश्चन है और सीएम से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो सबसे पहले आप सीएम और गवर्नर करके जाइएगा नेक्स्ट अगर आपका एग्जाम होता है तो। नेक्स्ट शिफ्ट का भी आपको एनालिसिस लाएंगे इसी तरह से, तो बिल्कुल ये वीडियो को प्यार दीजिए। आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट डिस्कशन के साथ नेक्स्ट वीडियो में।